दोस्तों लड़किया तारिफ की भुक्य होती है अगर साइड धंक से उनके तारिफ किया जाए तो उन्हें पटाने में ज्यादा वक्त नहीं लगता आपको अगर लड़की की तारिफ करनी नहीं आती तो लड़की आपको बिल्कुल भी पसंद नहीं करेगी आपसे दूर भागेगी लेकिन ये बात लड़की आपको कभी भी जताएगी नहीं लड़कियों को तारिफ करने से लड़किया खुश होती है और आपसे दोस्ती भी करती है और आपसे प्यार भी करती है लड़कियों की तारिफ करने से उन्हें ऐसा लगता है जैसे आपको उनकी कदर है और आप इंडारेक्टली उन्हें ये सिगनल देते हो कि आप उन्हें बहुत पसंद करते हो तो चलिए शुरू करते हैं कि कैसे आप उनकी आखों की तारिफ करके उन्हें इंप्रेस कर सकते हो डायलग नमर एक आप अपने क्रश को या जिसे आप पटाना चाहते हो उसे ये बात बोल सकते हो तुम्हारे इन खुबसुरत आखों के सपनों की देखवाल करने की जिम्मेदारी मैं लेना चाहता हूँ दोगी बदले में मुझे दो वक्त का प्यार दे देना दोस्तो ये उसके आखों के तारिफ के साथ साथ एक लब प्रोपोजल भी है डायलोग नमर दो किसी भी लड़की के फोटो को देखकर या उसके आखों को देखकर उसे ये बात बोल सकते हो तुम्हारी आखों में जिस दुनिया को मैंने देखा है उसे सबसे चुपा कर रखना क्योंकि हर कोई इसमें बसना चाहेगा ये थोड़ा सा हट के तारिफ है इसमें आप ये बताना चाहते हो कि आप उसके आखों में बसना चाहते हो डायलोग नमबर 3 आपके गल्फरेंड को या आप जिसे पटाना चाहते हो उसे आप ये बात बोल सकते हो तुम्हें मैंने बोलने के लिए बहुत कुछ सोच कर रखा था लेकिन तुम्हारी इन कातिल आखों को देखकर मैं सब कुछ भूल गया हूँ दोस्तों ये एक सिंपल सा डायलोग है लेकिन किसी भी लड़की को फिलिंग्स के साथ बोला जाए तो लड़की बेहत खुश होगी डायलोग नमबर चार लड़की के फोटो को देखकर या उसके आखों को देखकर ये बात बोलिए मैं तुमसे प्यार नहीं करता था लेकिन तुमारी आखे मजबूर कर रही है मुझे तुमसे प्यार करने के लिए डायलोग नमबर पाच किसी लड़की का फेस्बुक पिक्चर देखकर या ऑनलाइन पिक्चर देखकर 10-20 मिनिट बाद उससे ये बोल सकते हो मेरा सबर बहुत ही कम है मैं तीन गंटे का मूवी आदे गंटे में खतम कर देता हूँ लेकिन तुमारी पूटो में मैंने 10 मिनिट से सिर्फ तुमारी आखों को देखा है फिर भी नजरे हटाने ही पा रहा हूँ यह तारीफ एक नैचुरल तारीफ है और कोई भी लड़की इससे सिरियसली इंप्रेस हो जाएगी